राम राम सभी को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर कर लेना, ताकि हमारे द्वारा अपलोड की हुई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। अब बात करते हैं खबर की। आपको मुनव्वर फारूकी तो याद होगा, अगर नहीं पता तो हम आपको बता दें कि यह मुल्ला हमेशा से ही देवी देवताओं का मजाक बनाता रहा है। इसने सबके सामने एक शो के अंदर हिंदू देवी देवताओं के ऊपर अपमानजनक टिप्पणी की थी और एक जो दोगला हिंदू एलविश यादव है उसको तो आप सभी जानते ही होंगे, जो सोशल मीडिया के ऊपर खुद को कट्टर हिंदू बनाकर पैसे छापता है, वो दोगला एलविश यादव भी इस मुनव्वर का दोस्त है और हंस हंस कर गले मिलता है। तो सबसे पहले तो आप सभी से निवेदन है कि ऐसे दोगलों को आप सोशल मीडिया के ऊपर सपोर्ट करना बंद करें। अब बात मेन टॉपिक की करते हैं। ये जो मुल्ला मुनव्वर है ये उड़ाता है हिंदू देवी देवताओं के मजाक और बहुत सारे अपने दोगले हिंदू भी इसको सपोर्ट करते हैं। लेकिन जब से ये बाबा सिद्दीकी का काम हुआ है तब से इस मुनव्वर के भी पसीने आने शुरू हो चुके हैं, क्योंकि बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद लॉरेंस बिश्नोई गैंग की hitlist सामने आई है। इस hitlist के अंदर लॉरेंस बिश्नोई ने सलमान खान का नाम सबसे पहले लिखा है, लेकिन उसके अलावा भी कई ऐसे नाम हैं जो इस hitlist के अंदर लिखे हुए हैं। ऐसे में सुनने में आया है कि इस मुल्ले का नाम भी इस hitlist के अंदर आया है। हालांकि हमारे देश के कानून ने इन लोगों को सुरक्षा दे दिया। धमकी मिलने के बाद से ही मुनव्वर फारूकी की सुरक्षा को बढ़ा दिया गया है। आपको बता दूं कि फारूकी द्वारा कुछ साल पहले एक शो के अंदर हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाया गया था, लेकिन बाद में इस मुल्ले ने इस बात को एकदम नकार दिया कि इसने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं। लॉरेंस बिश्नोई गैंग की hitlist में इन सब का नाम आने के बाद लोग लॉरेंस बिश्नोई को काफी ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं और साथ ही इन जैसे मुल्लों को उड़ा देने की बात कह रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर हो रही लगभग हर पोस्ट के अंदर लॉरेंस बिश्नोई के समर्थन में कमेंट्स किए जा रहे हैं और साथ ही ये कहा जा रहा है कि लॉरेंस बिश्नोई एकदम ठीक कर रहा है। लॉरेंस बिश्नोई की टारगेट लिस्ट के अंदर सलमान खान और मुनव्वर फारूकी के अलावा जिशान सिद्दीकी, सगनप्रीत सिंह, कौशल चौधरी और अमित डागर जैसे बड़े बड़े नाम शामिल है। आपको बता दें कि यह जिशान सिद्दीकी उसी बाबा सिद्दीकी का बेटा है जिसे कुछ दिन पहले लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने मार डाला। वैसे तो ये बाबा सिद्दीकी भी कोई दूध का दूल्हा नहीं था, इसने भी दाऊद के साथ मिलकर कई बड़े गलत काम किए हैं और जेल भी बहुत काटी है, लेकिन हमारे देश के दोगले लोगों ने इसको इतना बड़ा नेता बना दिया और अब इसके बेटे को भी विधायक बना के रखा है। आप लोग कमेंट करके ये जरूर बताना कि आखिर लॉरेंस बिश्नोई के द्वारा ये सही काम किया जा रहा है या फिर नहीं। वैसे ये काम तो हमारे देश के कानून का है, लेकिन कानून तो अंधा है। हमारे देवी देवताओं के ऊपर कोई कुछ भी बोलते इनको फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर दुनिया में कहीं भौंकने की आज़ादी है तो वो है हमारा देश भारत। लेकिन जब इन जैसे मुल्लों को कोई धमकी मिल जाए या फिर निपटा दिया जाए तो इनके और इनके पूरे परिवार को सुरक्षा दे दी जाती है। तो आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय बजरंगबली, जय श्री राम, धन्यवाद।